दोस्तों नमस्कार, tv1india के खास बुलेटिन Khabar Din Bhar में आपका बहुत बहुत स्वागत। पश्चिम बंगाल में जारी चौथे चरण के विधानसभा चुनाव में हिंसा तेज हो गई है। ताजा घटनाक्रम में यहां 24 परगना के कूच बिहार में हिंसा में 4 लोगों की हत्या कर दी गई है। चुनावी हिंसा कूच बिहार जिले के शीतलकुची में उस वक्त हुई जब बीजेपी और टीएमसी कार्यकर्ता आपस में भिड़ गए। बता दें कि बंगाल में 5 जिलों की 44 सीटों पर आज चुनाव हो रहे हैं। इसमें 24 परगना, हुगली, अलीपुरद्वार और कूच बिहार शामिल हैं। अधिकांश ठिकानों पर हिंसा की खबर है। इस बीच निर्वाचन आयोग ने दोपहर तक 60% वोटिंग की जानकारी दी है। सोनिया गांधी ने देश भर में जारी कोरोना वैक्सीन की किल्लत को लेकर मोदी सरकार पर बड़ा हमला बोला है। कांग्रेस शासित प्रदेशों के नेताओं की दिल्ली में आयोजित एक बैठक के बाद सोनिया गांधी ने कहा कि कोविड 19 को लेकर मोदी सरकार का मैनेजमेंट सही नहीं है। उन्होंने कहा कि सरकार दूसरे देशों को वैक्सीन एक्सपोर्ट कर देश में खुद कोविड वैक्सीन की किल्लत बढ़ा रही है और लोगों को मारने पर तुली है। सोनिया गांधी ने बैठक में कांग्रेस शासित प्रदेशों में कोविड 19 रोकने को लेकर चल रहे प्रयासों का भी जायजा लिया और कई जरूरी निर्देश भी दिए। सोनिया गांधी ने देश में बढ़ते कोरोना के लिए चुनावी रैलियों को जिम्मेदार ठहराया है। कांग्रेस शासित प्रदेशों के नेताओं की बैठक में आज सोनिया गांधी ने कहा कि चुनावी रैलियों और धार्मिक कार्यक्रमों में जमा हो रही भीड़ कोविड संक्रमण बढ़ाने में मददगार बन रही है। उन्होंने कांग्रेस मुख्यमंत्रियों और बड़े नेताओं से कहा कि इसके लिए हमें अपनी जिम्मेदारी निभानी होगी और देश हित को सबसे ऊपर रखना होगा। पश्चिम बंगाल में चुनावी हिंसा को लेकर जहां बीजेपी ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी पर हमलावर है, वहीं टीएमसी ने 4 मौतों के लिए बीजेपी पर पलटवार किया है। आज टीएमसी प्रतिनिधि मंडल ने मुख्य चुनाव आयुक्त से मुलाकात कर चुनावी हिंसा और मौतों की जांच पड़ताल करने और कार्रवाई की मांग की है। चुनाव आयोग ने असम के 4 पोलिंग स्टेशन पर दोबारा चुनाव कराने का निर्देश दिया है। इनमें राटाबारी, सोनाई, हाफलोंग विधानसभा क्षेत्र शामिल हैं। 20 अप्रैल को यहां दोबारा चुनाव कराने की तैयारी है। दरअसल यहां 1 अप्रैल को चुनाव हुए थे। ध्यान देने वाली बात है कि ये वही पोलिंग स्टेशन है जहां की ईवीएम बीजेपी नेता की गाड़ी में बरामद हुई थी, जिसके बाद निर्वाचन आयोग ने यहां चुनाव रद्द करते हुए दोबारा चुनाव कराने की घोषणा की है। महाराष्ट्र सरकार ने 23 अप्रैल से होने वाली 10वीं और 12वीं बोर्ड परीक्षाओं को टाल दिया है। राज्य के शिक्षा मंत्री वर्षा गायकवाड़ ने कहा कि फिलहाल कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए हम छात्रों की सेहत का खतरा नहीं ले सकते, इसलिए बोर्ड परीक्षाओं को टाला गया है। अगले कुछ दिनों में नई तिथि की घोषणा होने वाली है। सूत्रों की माने तो सरकार जून में 10वीं और 12वीं के बोर्ड एग्जाम्स को कराने की तैयारी में है।
महाराष्ट्र में जारी लॉकडाउन के बीच आज वीकेंड में संपूर्ण लॉकडाउन रहा। इस दौरान नवी मुंबई, पनवेल और थाने समेत मुंबई उपनगरों में लॉकडाउन का व्यापक असर देखने को मिला। नवी मुंबई की एपीएमसी मंडियों और बस अड्डों और रेलवे स्टेशनों पर भी खामोशी देखी गई। कई ठिकानों पर बैरिकेटर नजर आए और पुलिस वाहनों की चेकिंग करती नजर आई। बता दें कि लॉकडाउन में अति आवश्यक सेवाओं से जुड़े लोगों के अलावा अन्य लोगों के बाहर निकलने और कारोबार चालू रखने पर पाबंदी है, जिसके तहत सड़कें आज सुनसान नजर आई। आज के बुलेटिन में मेरे साथ इतना ही। दीजिए हमें इजाजत, लेकिन दूसरी खबरों के लिए देखते रहिए tv1india। नमस्कार। लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1india live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।